ओम स्री गनेशा नमदोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 मार्च सुक्रवार के रासी फल के बारे में की हा दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जान और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तों आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके व्यवसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सामंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तों आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तों साथिसाथ धर्मिक क्रिया कलापों में विवरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवश्य प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के एक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कार्य च्छित्र में अपनी महनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्य ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पेरिणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भूग सके और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपकी खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परि या दोस्तो शाती सात पैसे के लेंदेन में भी आज आपको सावदानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसाम दायक हो सकता है इस दिन मांसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस नि परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहे कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुचे जिया दोस्तों अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आवसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवशकता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रह नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सभी कर रहे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथ इसाथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तों साती सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगासनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है औ आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों हम आपको जो इस उपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको संधियाकाल यानि साम के समय आपको यह उपाय करना है जैं दोस्तों जगा आपको एक घी का दीपक जलाना है जया दोस्तों आपको एक बात का विशेश रूप से यह ध्यान लखना है कि इस दीपक में आपको रूई की बाती के इस्थान पर लाल रंग के सूती धागे की आपको बाती लगानी है जया दोस्तों इसके बाद आप इस दीपक में द आपके घर में धन सुकसंपत्ती का वास होगा, जया दोस्तों आपके जीवन में धन संबंदित जो भी परिसानिया चल रही है, मा लक्षमी के आशिरवाद से सभी परिसानियों का अंत होगा, और आपके घर में धन सुकसंपत्ती का वास होगा, मालक्षमी आपके घर में वास करेंगी जा दोस्तों ये बहुती अच्चूक उपाए है इस उपाए को आप अवश्चे करें आपको अवश्चे ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों मालक्षमी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैमाल अक्षमी अवश्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद